हेलो एवरीवन, आप सभी का maths with jay singh में बहुत बहुत स्वागत है। हम देख रहे हैं आज के current affair, ठीक है ना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। और वीडियो पूरा कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको अच्छे से सभी पॉइंट लर्न हो सके, ठीक है ना। और अगर आप डेली वीडियो देख रहे हो तो आपको बहुत सारी चीज़ें याद हो जाएगी जो कि बार-बार आती रहती है। मैं डेली बताता रहता हूँ जो चीज़ें आती रहती है, ठीक है ना। जिस कैपिटल, जिस स्टेट से रिलेटेड है उस स्टेट के बारे में सारी बातें मैं बता देता हूँ, ठीक है ना। तो ये सब देखते रहेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेटिक याद हो जाएगी। चलो तो हम स्टार्ट करते हैं आज का पह-, पहला पॉइंट हमारा। हाल ही में विश्व मानक दिवस कब मनाया गया, ठीक है ना। विश्व मानक दिवस 14 अक्टूबर को हाल ही में मनाया गया, ठीक है ना। अच्छा, तो अब बात ये भी आती है कि ये क्यों मनाया जाता है विश्व मानक दिवस, आ, बोले तो वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे, ठीक है ना। वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे ये किस लिए मनाया जाता है? उपभोक्ताओं, नियामकों और उद्योगों के बीच वैश्विक अर्थव्यवस्था के मानकीकरण के महत्व के बारे में जागरूकता के लिए ये मनाया जाता है, ठीक है। इस बार की जो थीम है वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे की वो क्या है? Protecting the planet with standard, protecting the planet with standard है, ठीक है। अच्छा, आ, मैं आप लोगों से ये कमेंट में पूछना चाहता हूँ कि इंटरनेशनल डे और वर्ल्ड डे में क्या फ़र्क है। जैसे बताया, बताया जाता है ना कि कभी आती है कि इंटरनेशनल डे है, ठीक है, और वर्ल्ड डे है, तो ये इंटरनेशनल डे और वर्ल्ड डे में फ़र्क क्या होता है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। हमारा जो नेक्स्ट नंबर का पॉइंट है, दूसरे नंबर का, हाल ही में मनोज कुमार भारती को भारत का किस, भारत किस देश में भारत का राजदूत बनाया गया, सॉरी, ठीक है, किस देश में भारत का राजदूत बनाया गया, तो इसका जो करेक्ट आंसर है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया का इन्हें भारत का राजदूत बनाया गया है इंडोनेशिया में, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि ये, ये जो मने-, मनोज कुमार है ये आईएफएस अधिकारी हैं इंडियन फॉरेन सर्विस के, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इंडोनेशिया की, तो इंडोनेशिया की जो कैपिटल है वो क्या है? जकार्ता, ठीक है। इंडोनेशिया की कैपिटल क्या है? जकार्ता है। और बात एक और जान लो इसमें, सबसे तेजी से पानी में डूबने वाला जो देश है वो जकार्ता है, सॉरी इंडोनेशिया है, ठीक है। और जो ज-, जकार्ता जो है वो बहुत तेज़ी से डूब रहा है, इसलिए इसकी जो कैपिटल शिफ्ट करके बोर्नियो आइलैंड में बनाई जाएगी और इसकी घोषणा हो चुकी है फिलहाल, ठीक है ना। तो अब इसकी न्यू कैपिटल जो होगी ईस्ट कालीन कालीमंतर होगी, ठीक है ना, ईस्ट कालीमंतर होगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इंडोनेशिया की कैपिटल की, तो जकार्ता हो गया, इसका मैंने बता दिया। और करेंसी क्या है? इंडोनेशियन रुपया। पीएम कौन है? जोको विडोडो, ठीक है। तो ये बात भी याद रखिएगा कि इसकी कैपिटल शिफ्ट होने वाली है। बात करते हैं हम अगले पॉइंट के बारे में। हमारा अगला जो पॉइंट है, हाल ही में पेप्सिको ने किस राज्य को में 814 करोड़ रुपए की लागत से एक इस, एक इकाई स्थापित करने की घोषणा की है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है यूपी, उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश में पेप्सिको अपना ये जो है एक इकाई स्थापित करेगी उत्तर प्रदेश के मथुरा के पास में, ठीक है ना। ये एक ग्रीन फील्ड आलू चिप्स उत्पादन इकाई होगी, ठीक है। बात कर लेते हैं यूपी के बारे में, तो यहाँ पर बाल श्रमिक विद्या योजना भी चल रही है, नवीन रोजगार छतरी योजना की भी शुरुआत हो चुकी है, प्रवासी राहत मित्र आयुष कवच ऐप लॉन्च हो चुके हैं, और ये भी एक इम्पोर्टेंट है कि मड़ुआडीह का नाम बनारस रख दिया गया है स्टेशन, ठीक है ना, मड़ुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बनारस रख दिया गया। बात कर लेते हैं यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ, गवर्नर आनंदीबेन पटेल। यहाँ यूपी का जो पशु है राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय फूल पलास, राजकीय पक्षी सारस या क्रोच, राजकीय वृक्ष अशोक है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कि कुछ नेशनल पार्क भी है इंपॉर्टेंट, तो सबसे इंपॉर्टेंट है दुधवा नेशनल पार्क, ठीक है। उसके बाद कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है यहाँ पे, और चंद्रप्रभा नेशनल पार्क भी है, ठीक है। तो इतने सारे यूपी के बारे में आप पॉइंट याद रखिएगा। हमारा अगला पॉइंट है फोर्थ नंबर का, हाल ही में एफ ए टी एफ के ने किस देश को अपनी इन्हांस फॉलोड अप लिस्ट में रखा है? अब ये एफ ए टी एफ क्या होता है? Financial action task force. ये जो है ये लिस्ट कैसी होती है, इन्हांस फॉलो अप लिस्ट, इसमें उस देश को रखा जाता है जो टेरर फंडिंग को रोकने में असमर्थ है, ठीक है। तो पाकिस्तान को इस लिस्ट में शामिल कर लिया गया है, ये टेरर फंडिंग को रोकने में असमर्थ है फिलहाल, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम अगले पॉइंट के बारे में। यहाँ पर पाकिस्तान के बारे में भी कुछ पॉइंट देख लेते हैं। पाकिस्तान की जो कैपिटल है इस्लामाबाद है, करेंसी पाकिस्तानी रुपया है, पीएम इमरान खान है यहाँ पे। और बात कर ले इंडिया और पाक के बीच जो लाइन है वो कौन सी लाइन है, डिवाइड कर दी जो रेड क्लिफ लाइन। अब ये लाइन के बात आ गई तो ये भी बता दे कि जो मैकमोहन है इंडिया चाइना के बीच में है, ठीक है। डूरंड लाइन है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में। और बात कर लें और 49 पैरेलल लाइन जो है यूएस और कनाडा के बीच में, और थर्टी एट्थ जो है नॉर्थ और साउथ कोरिया के बीच में, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच की जो बॉर्डर लाइन है, ठीक है। बात कर लेते हैं हम अगले पॉइंट के बारे में। तो हमारा जो अगला पॉइंट है पाँच नंबर का, हाल ही में कौमुदी मुंशी का निधन हुआ, वो कौन थी, ठीक है। कौमुदी मुंशी का निधन हुआ, ये जो है गायक थी, इन्हें गुजरात कोकिला के नाम से भी जाना जाता था, और इनकी मौत कैसे हुई, कोरोना से पीड़ित होने के कारण, ठीक है। हमारा जो सिक्स नंबर का पॉइंट है, हाल ही में अमेजन ने भारत में डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो अमेजन ने ऊबर के साथ समझौता किया है, क्योंकि जैसे ही ऊबर में जब पे करेंगे पेमेंट तो वहाँ पर अमेजन पे का भी ऑप्शन आएगा, तो अमेजन के जो है कस्टमर हैं बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो ये सब मार्केटिंग के लिए अमेजन ने अपना जो है ऊबर के साथ समझौता किया है, ठीक है। चलो अगले पॉइंट के बारे में हम देख लेते हैं सात नंबर का, हाल ही में आईएमएफ में चालू वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? इसका जो करेक्ट आंसर है माइनस टेन पॉइंट थ्री, ठीक है। अच्छा, और हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आईएमएफ के बारे में। आईएमएफ का मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है। इसका जो स्टेबलाइजमेंट है, स्थापना 1945 में हुआ था। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी। और यहाँ पे यहाँ के एमडी कौन है आईएमएफ के? क्रिस्टलिना जॉर्जेवा। कौन है? क्रिस्टलिना जॉर्जेवा, ठीक है। बात करते हैं आठवें नंबर के पॉइंट में, हमारे नेक्स्ट पॉइंट है हमारा आठवें नंबर का, हाल ही में भारतीय सेना ने किस राज्य की पुलिस के साथ आतंकवादी विरोधी अभ्यास सुरक्षा कवच का आयोजन किया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, ठीक है ना। महाराष्ट्र सरकार ने पुलिस के साथ मिलकर आतंकवादी विरोधी अभ्यास सुरक्षा कवच का शुरू किया है, ठीक है। बात कर लेते हैं महाराष्ट्र के बारे में, तो यहाँ पर मेरी परिवार मेरी जिम्मेदारी अभियान चल रहा है। संजय गांधी गुगुमल नवेगांव नेशनल पार्क भी है यहाँ पर। शिवाजी, ये एक बुक है, इसका बस ध्यान से देख लीजिएगा, Shivaji in south block the unwritten the unwritten history of a proud people. इसकी जो है, इसको जो है गिरीश कुबेर ने लिखा हुआ है। मुफ्त स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र है, ठीक है। और बात करें महाराष्ट्र के सीएम के बारे में तो उद्धव ठाकरे, गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी फिलहाल गोवा के भी चार्ज लिए हुए हैं, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। और बात कर ले महाराष्ट्र में तो खुली सिगरेट पर बैन लग चुका है, ठीक है ना। और लुनार झील, लावड़ी नृत्य, लुनार झील यहाँ पर है महाराष्ट्र में, और यहाँ का जो नृत्य है फेमस नाच डांस, वो कौन से है? लावड़ी नृत्य, ठीक है। बात कर लेते हैं हम अगले पॉइंट के बारे में, तो हमारा अगला पॉइंट है, हाल ही में किसने बजाज एलियांज के साथ मिलकर कार और बाइक बीमा प्लान लॉन्च किया है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है फ़ोन पे। फ़ोन पे ने बजाज एलियांज के साथ मिलकर कार और बाइक बीमा प्लान लॉन्च किया है, ठीक है। अब इसमें बात कर लें हम फ़ोन पे के बारे में, तो इसका जो स्टेबलाइजमेंट है 2015 में हुआ था। हेडक्वार्टर बेंगलोर में है। सीईओ कौन है? समीर निगम, ठीक है। बजाज एलियांज के हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं, इसका आप कमेंट करके बताइएगा, मैं बता चुका हूँ, ठीक है ना। ये थोड़ी आठ दस दिन पुरानी, दस बारह दिन हो गया है हमें, आई थिंक ये पुरानी न्यूज़ है। तो बजाज एलियांज के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए, इसका आप कमेंट में ज़रूर आंसर बताइएगा। हमारा जो अगला पॉइंट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मापुसा और पोंडा नामक दो पुलिस जिले बनाने का निर्णय लिया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है गोवा। गोवा गवर्नमेंट ने मापुसा और पोंडा नामक दो नए पुलिस जिले बनाने का निर्णय लिया है। बात कर लेते हैं गोवा के बारे में, तो गोवा के सीएम कौन है? प्रमोद सावंत। गवर्नर मैंने अभी अभी बताया भरत भगत सिंह कोश्यारी, जो कि महाराष्ट्र के गवर्नर है और गोवा में भी चार्ज लिए हुए हैं। गोवा के में और बात कर लें कि कुछ ही दिनों पहले डिस्टावो यूट्यूब चैनल लॉन्च हुआ था, जो कि स्टडी के लिए था, ठीक है ना। यशस्विनी योजना चल रही है गोवा में। स्वास्थ्य यहाँ पे स्वास्थ्य सखी योजना भी चल रही है, ठीक है ना। बात कर ले यहाँ पे कि जीआई टैग, गोवा में बहुत सारे जीआई टैग अभी हाल ही में मिल रहे हैं। तो खाद्य प्रसाद जो है, खाद्य प्रसाद को भी जीआई टैग मिला हुआ है, जो कि चर्च में दिया जाने वाला प्रसाद है। हर्बल मिर्च को भी दिया गया है जीआई टैग, मोयरा केले को और खोला मिर्च को, ठीक है। यहाँ पर नेशनल पार्क के बारे में बात कर लें तो मोलम नेशनल पार्क, जिसे महावीर स्वामी के नाम से भी जाना जाता है, और doctor Salim Ali wild life sanctuary Goa में, ठीक है ना। Doctor Salim Ali national park कहाँ है? जम्मू कश्मीर। और doctor Salim Ali wild life sanctuary कहाँ है? गोवा में, ठीक है। अब यहाँ पर और कुछ भी है, वेंडेला और वेंडेला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और कोटेगांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी गोवा में है, ठीक है ना। गोवा के स्थापना दिवस तीस मई को है। कब है? तीस मई को। और गोवा लिबरेशन डे उन्नीस दिसंबर, क्योंकि उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को पुर्तगाल से गोवा अलग हुआ था। ये मैं बहुत दिनों से बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये बातें आप लोग ध्यान देते रहिएगा, तो ध्यान देते से सुनने सुनने से याद हो जाता है। हमारा अगला जो पॉइंट है, हाल ही में भारत पे ने कितने क्रिकेटर स्टार को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ग्यारह। ये केवल टीवी एडवर्टाइजमेंट के लिए बनाया गया है, ठीक है ना। आप इसकी ग्यारह टीम है इसमें, ग्यारह क्रिकेटर्स का, ठीक है। अगला हमारा जो पॉइंट है, भारत हाल ही में किस राज्य के पूर्व स्पीकर शरद कुमार का निधन हो गया? तो ये जो इसका करेक्ट आंसर है उड़ीसा। ये उड़ीसा के पूर्व स्पीकर थे, ठीक है। बात कर लेते हैं उड़ीसा के बारे में, तो उड़ीसा के जो सीएम है, उड़ीसा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक, गवर्नर गणेशी लाल, ठीक है। उड़ीसा में एक व्हीलर द्वीप थी जिसका नाम अब द्वीप है फिलहाल, थी नहीं है, ठीक है ना। तो व्हीलर द्वीप का नाम एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रख दिया गया है। उड़ीसा का जो फेमस पर्व है रजा पर्व या रज पर्व, ठीक है। और और बात कर ले कि यहाँ पे नुआखाई उत्सव भी मनाया जाता है। जीवन पहल और प्रतिभा पहल भी है यहाँ पे की जा चुकी है। गरिमा नामक नई योजना शुरू की गई है। Satkosia tiger reserve, Simlipal national park, Gahirmatha wild life sanctuary और चिल्का लेक भी है, ठीक है ना, सबसे बड़े खारे पानी की झील। और यहाँ पर बात करें उड़ीसा का पूर्व नाम क्या था? कलिंग, ठीक है ना। उड़ीसा दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल, ठीक है। किसानों के लिए कालिया योजना यहाँ पर चल रही थी, लेकिन उसी के पैरेलल फिलहाल अभी कुछ दिन पहले बलराम योजना की भी शुरुआत की गई। हमारा जो अगला पॉइंट है इसमें तेरह नंबर का, हाल ही में हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के सियांग जिले में नेपचू सुरंग की आधारशिला किसने रखी? तो इसका जो करेक्ट आंसर है राजनाथ सिंह ने। ये जो है वो उन्हीं चौवालीस सुरंगों में से, पुलों में से है, ठीक है ना, एक।
तो इसका जो करेक्ट आंसर है राजनाथ सिंह, ठीक है। और बात कर ले कि अरुणाचल प्रदेश यहाँ पर आया हुआ है अरुणाचल प्रदेश, तो अरुणाचल प्रदेश की जो कैपिटल है ईटानगर है, ईटानगर है। और सीएम कौन है? पेमा खंडू। गवर्नर कौन है? ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा, ठीक है। बात कर लेते हैं हम चौदह नंबर पॉइंट के बारे में। हाल ही में किस देश ने दुष्कर्म मामलों में मृत्यु दंड का प्रावधान किया है? क्या बात है, बहुत अच्छा, बांग्लादेश ने, ठीक है ना। किस देश ने दुष्कर्म मामलों में मृत्यु दंड का प्रावधान किया है? तो बांग्लादेश, इसका करेक्ट आंसर है। बात कर लेते हैं बांग्लादेश के बारे में, तो इसकी कैपिटल कहाँ है? ढाका। करेंसी का क्या है? टका। पीएम कौन है? शेख हसीना। प्रेजे यहाँ पे प्रेसिडेंट कौन है बांग्लादेश के? तो अब्दुल्ला हमीद है प्रेसिडेंट, ठीक है। और बात कर ले भारत और बांग्लादेश, इंडिया और बांग्लादेश के बीच युद्ध अभ्यास जो होता है जो फेमस है उसका नाम क्या है? संप्रति, संप्रति, ठीक है ना। तो और आज का हमारा लास्ट पॉइंट है, हाल ही में किस बैंक ने गूगल पे के साथ मिलकर एसीई क्रेडिट लॉन्च किया है, क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है एक्सिस बैंक, ठीक है। बात कर ले एक्सिस बैंक के बारे में, तो एक्सिस बैंक का स्टेबलाइजमेंट उन्नीस सौ तिरानवे, नाइनटीन नाइन्टी थ्री, हेडक्वार्टर का है मुंबई, सीईओ अमिताभ चौधरी है, ठीक है ना। तो गूगल पे ने एक्सिस बैंक के साथ मिलकर के एसीई कार्ड लॉन्च किया है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, और भी न्यूज़ देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा current affair के, ठीक है। चलो, थैंक यू.